पढ़ेंगे एनिमल हस्बेंड्री के कुछ क्वाइजेस जो कि हमारे लिए एग्जाम में हेल्पफुल रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Which is the heaviest breed of cow is, यानी कि गाय की सबसे भारी नस्ल कौन सी है? तो है कांकरेज। अब यहाँ पर दो क्वेश्चन बनते हैं। अगर हमसे पूछ ले गाय की सबसे भारी नस्ल कौन सी है तो भी हमें कांकरेज आंसर देना है, और अगर पूछ ले कि गाय की कौन सी द्विकाजी नस्ल है तो भी हमें कांकरेज आंसर देना है। अब द्विकाजी किसे कहते हैं? द्विकाजी उसे कहते हैं जो दूध के लिए भी पाली जाती है उसकी उसकी गाय, और जिसके बछड़े भार ढोने के लिए पाले जाते हैं। तो अगर हमसे पूछ ले कि गाय की द्विकाजी नस्ल कौन सी है तो भी हमें आंसर कांकरेज देना है। After that which is the heaviest milk fat producer buffalo breed is, यानी कि सबसे ज़्यादा वसा उत्पादक भैंस की नस्ल कौन सी है? तो है भदावरी। अब आपको बता दूं कि जो भदावरी भैंस है उसके दूध में सबसे ज़्यादा वसा पाई जाती है। तो हमसे कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि भदावरी भैंस के दूध में कितने प्रतिशत वसा पाई जाती है, तो इसके दूध में पाई जाती है तेरह प्रतिशत वसा। यानी अगर हमसे पूछ ले कि भदावरी भैंस के दूध में कितने प्रतिशत वसा, तो हमें बताना है तेरह प्रतिशत वसा पाई जाती है। After that which breed of buffalo is famous by name Panchkalyani, यानी कि भैंस की किस नस्ल को पंचकल्याणी के नाम से जाना जाता है? तो जाना जाता है नीली रावी को। किसको? नीली रावी को। आपको ध्यान रखना पंचकल्याणी के नाम से नीली रावी भैंस को जाना जाता है। After that the life span of goat, यानी कि बकरी का जीवन काल कितना होता है? तो बकरी का जीवन काल होता है बारह साल। कितना? बारह साल होता है बकरी का जीवन काल। After that the buck is best for stud purpose, यानी कि प्रजनन के लिए बकरे की सर्वोत्तम उम्र हो, होता है, यानी बकरे के लिए, बकरे की जो प्रजनन के लिए उम्र सर्वोत्तम उम्र कौन सी है? तो कौन सी है? वो है ढाई साल, यानी कि ढाई साल में बकरा प्रजनन योग्य हो जाता है। ये भी पूछ लेते हैं बहुत बार हमसे क्योंकि एनिमल हस्बेंड्री से रिलेटेड है। After that in goats time of mating और इंसेमिनेशन, यानी इंसेमिनेशन यानी प्रजनन, after one set of heat, यानी कि बकरियों में गर्मी में आने के बाद प्राकृतिक या कृत्रिम गर्भाधान का समय, यानी जब गर्मी में आती है बकरी तो उसके कितने घंटे के अंदर उसका प्रजनन करवा दिया जाना चाहिए? तो करवा दिया जाना चाहिए दस से बारह घंटे के अंदर, जब वो जो वो प्रजनन के लिए गर्मी पर आती है तब से। तो कितने घंटे में? दस से बारह घंटे के भीतर। After that sheep breed is reared only for meat production, यानी कि केवल मांस उत्पादन के लिए पाली जाने वाली भेड़ की नस्ल कौन सी है? तो है नेल्लोर। इसे बहुत बार नेल्लोरी भी बोलते हैं, इसलिए हमें ध्यान रखना नेल्लोर नेल्लोरी। अब यहाँ पर ये बीकानेरी है, तो बीकानेरी के बारे में आपको बता दूं, बीकानेरी जो बीकानेरी है इसका जो बाल बाल होते हैं, यानी कि ये कारपेट के लिए पाली जाती है। अगर हमसे पूछ ले कि निम्न में से किस भेड़ के भेड़ के उनसे कारपेट बनाया जाता है वह विदेशों में बेचा जाता है, तो वह बीकानेरी। इसके बारे में ये यहाँ यहाँ आई थी, इसलिए मैंने आपको बता दिया। After that The pashmina is obtained from, यानी पश्मीना किससे मिलता है? तो मिलता है चेगू से। अगर अब यहाँ पर चेगू से तो मिलता है पश्मीना, लेकिन अगर यहाँ पर कश्मीरी आ जाती तो कश्मीरी से भी मिलता है, यानी हमें बोथ ऑफ देन करना रहता है। तो चेगू आ जाए या कश्मीरी आ जाए, दोनों से मिलता है। तो पश्मीना किससे मिलता है? वो मिलता है चेगू और कश्मीरी दोनों से। यहाँ पर चेगू आया इसलिए हमने चेगू कर दिया। After that naked neck is, यानी कि नेक्ड नेक क्या है? तो हमें आंसर देना है हिंदुस्तानी नस्ल। नेक्ड नेक एक हिंदुस्तानी नस्ल है। After that which breed is for game purpose, खेल उद्देश्य के लिए कौन सी नस्ल है? तो है असील। अब असील जो मुर्गे मुर्गे मुर्गियों की नस्ल है, ये प्रसिद्ध नस्ल है, आपको ध्यान रखना है। खेल उद्देश्य के लिए कौन सी नस्ल पाली जाती है? वो पाली जाती है असील। After that what is the body temperature for hen, यानी कि मुर्गी के शरीर का ताप कितना होता है? तो होता है 107 फ़ारेनहाइट। अब आपको बता दूं कि अगर हमसे पूछ ले कि गाय के शरीर का ताप कितना होता है तो उसका हमें बताना है 101.5 Fahrenheit. After that calving interval in cows should not be more than, यानी कि व्यात अंतराल गायों में ज़्यादा नहीं होना चाहिए, यानी कितने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो नहीं होना चाहिए सोलह सत्रह, सोलह से सत्रह माह से ज़्यादा व्यातकाल बीच में नहीं होना चाहिए। आफ्टर that in breeding और लाइन ब्रीडिंग डिक्रीसेस, यानी कि अंतर प्रजनन क्या घटाता है? तो घटाता है विभिन्नता, यानी कि वेरिएशन। अब प्रजनन बहुत प्रकार का होता है, अंतर प्रजनन, स्वप्रजनन, ऐसे तो अंतर प्रजनन में जो होती है वो विभिन्नता घटती है, यानी कि डिक्रीज होती है। After that cross breeding increases, यानी कि संकरण क्या बढ़ाता है? तो संकरण बढ़ाता है उत्पादन, संकरोज, शरीर भार, उपरोक्त सभी, यानी कि दूध उत्पादन भी बढ़ाता है, संकरोज भी बढ़ाता है, शरीर भार सभी बढ़ाता है। तो इसमें आ जाता है ऑल ऑफ देम, उपरोक्त सभी। After that mating among unrelated pure breed animals within the breed is called, यानी कि एक ही नस्ल के असंबंधी दूध शुद्ध पशुओं में प्रजनन को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं वही प्रजनन, यानी कि आउट आउट क्रॉसिंग, यानी इसे बाह्य प्रजनन भी बोलते हैं। यहाँ पर बही प्रजनन है। तो एक ही नस्ल का संबंधी शुद्ध पशुओं में प्रजनन को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं बही प्रजनन, यानी कि out crossing. After that in order to keep female calves growing properly we must separate bull calves at, यानी मादा पशुओं की उचित वृद्धि के लिए नर बच्चों को कितने दिन अलग रखना चाहिए? तो रखना चाहिए छः माह की उम्र पर, यानी छः माह की उम्र पर मादा पशु से बछड़ों को अलग कर देना चाहिए। After that which medicine is used for navel treatment, यानी जो नाभि उपचार के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवा कौन सी है? तो है टिंचर आयोडीन, यानी ये जम्स को जम्स नहीं बढ़ने देती, इसलिए हम टिंचर आयोडीन का प्रयोग करते हैं। क्योंकि जब जब अपनी जो गाय का बछड़े को जन्म देती है तो उसकी जो ना, बछड़े की नाभि रहती है उसको काटना पड़ता है तो उस पर टिंचर आयोडीन लगाया जाता है जिससे कि जर्म्स नहीं लगे, यानी कि बैक्टीरिया। तो नाभि उपचार के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवा कौन सी? टिंचर आयोडीन। अब बोरिक पाउडर तो घाव के लिए लगाया जाता है, यानी किसी, अगर हमसे पूछ ले कि किसी पशु को घाव हो गया हो किसी जगह पर तो उसके लिए क्या लगाना चाहिए? उसको सुखाने के लिए पशुओं को लगाया जाता है बोरिक पाउडर। और क्लोरीन क्लोरीन तो पशुओं को पोषक तत्व के रूप में दिया जाता है, यानी कि सूक्ष्म पोषक तत्व के रूप में। तो यहाँ पर टिंचर आयोडीन इसका आंसर है। सब्सक्राइब मेरे कीजिए मेरे चैनल को अगर आपको अच्छा वीडियो लगा हो तो, और लाइक कीजिए। अगर आप चाहते हैं कि मैं एनिमल हस्बेंड्री के क्वाइजेस पर ऐसा वीडियो और आगे भी बनाऊँ तो आप कमेंट में जरूर लिख देगा, अन्यथा मुझे नहीं पता चलेगा कि मैं और, क्योंकि मैं हमेशा करंट अफेयर्स के ऊपर वीडियो बनाता बनाता रहता हूँ, एनिमल हस्बेंड्री के ऊपर नहीं बनाता हूँ। इसलिए अगर आपको पसंद हो तो आप कमेंट में लिख देना यस, जिससे कि मैं आगे के वीडियोस और एनिमल हस्बेंड्री के ऊपर बनाता रहूँ।